नमस्कार और आप देखें पलपल एक कहावत है कि औरों को नशीहत और खुद मीहाँ फजीहत कुछ ऐसा ही मामला देखने को मिला फतिवाद के लगुश साचिवाले में कोरोना संकट के चलते आम जन को सोसल डिस्टेंसिंग का पाट पढ़ाने वाले बाबु लोग अपने ही कारियले में लोगों को सोसल डिस्टेंसिंग मेंटेन नहीं करवा रहे पतेवाद के तसील कारियले का हाला देख करके ऐसा ही लगता है हालांकि अधिकारियों को ये नहीं लगता कि देश में करोना का संकर चल रहा है लोगों को सोसल डिस्टेंसिंग बनाए रखने के लिए कारियले के वहार एक निश्चित दूरी पर सरकल बनाए गए थे जिसके एक सरकल में एक ही व्यक्ति खड़ा हो सकता है मगर यहां हालाग पूरी तरह से उल्टे थे एक ही सरकल में यहां पर तीन-तीन लोग खड़े थे सोसल डिस्टेंसिंग की फिक्र और करोना का डर ने तो यहां के आमजन को था और नही अधिकारियों और करमचारियों को वही तसील कारियले में बैठे अधिकारी से जब बात की गई तो उनका जवाव हैरान कर देने वाला था कारियले में बैठे नायाव तसिदाल ने कहा कि आज सौंबार है दो दिन की छूटी के बाद रजिश्ट्री करेवाने वालों की अचानक भीड बढ़ गई है हाला कि उन्होंने व्यवेस्थित करने का पूरा प्रयास किया मगर लोग हैं कि मानते नहीं अभी से प्राशासन की लापरवाही कहें या फिर हट धर्मिता पूरी शहर में सोचल डिस्टेंसिंग मास्क ने लगाने और कानून की पालना ने करने वालों की चालान भी काठे जा रहे हैं मगर कई सरकारी कार्यालों में आलम यह है कि सब तांक के सोय हुए हैं यानि इन्हें कोई कहने वाला है और ना ही को सुनने वाला फलबल फदवाद से राजेश भांबो की विशेश रिपॉर्ट सब लेकिन को थीए है सब पाला गाला करें नहीं ह करते हैं मैं तो कई बार मैं तो फर्दे बंद भी गरवा रहता हूं वही तो सब्सक्राइब नहीं है यह जी चानल स्रापर मेरा राजे इसकर अपनाए प्रसिता के बार चस्तों बार मैं अऊ डहां प्रवा रहता हूं आए हुं अ प्रेंग अपाइब लुट कर दो हिंदा है कर दो कर दो कर दो कर दो